हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रियंका और simple saral kitchen में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, गणेश जी का फेस्टिवल आने वाला है, बप्पा का फेवरेट है ये मोदक। तो आज मैं आपके साथ इसी मोदक की रेसिपी लेकर के आई हूँ जो कि सिर्फ 10 मिनट में यानी इंस्टेंट बन के तैयार हो जाएगा, बिना किसी झंझट के, बिना गैस जलाए, बिना ज़्यादा मेहनत के। वीडियो को आपको पसंद आएगा तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और पूरा वीडियो को फॉलो ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो मोदक बनाने के लिए सबसे पहले तो दो अलग-अलग बर्तन की ज़रूरत पड़ेगी हमें। तो मैंने दो अलग-अलग बर्तन ले लिया है। इंस्टेंट मोदक बनाने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ ये ओरियो बिस्किट। तो इससे हमारे जो मोदक है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाले हैं। I am sure आपको ज़रूर पसंद आएगा अगर आप भी इसको ट्राई करेंगे। तो ये मैंने तीस रुपये वाला पैक लिया है और आप कोई सा भी दूसरा चॉकलेट वाला बिस्किट ले सकते हैं, क्रीम वाला, जिसमें क्रीम लगी हो वही आपको लेना है। तो यहाँ पर इसको हम कट कर लेंगे, कट मतलब खोल लेंगे और जो क्रीम है ना वो अलग कर देंगे। तो ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का मुझे मिला तो मैंने यही ले लिया। आप दूसरा वाला फ्लेवर भी ले सकते हैं, जो चॉकलेट वाला इसका आता है या फिर वनीला फ्लेवर आता है, जो भी आपको मिले आप वो ले सकते हैं। तो सारे के सारे क्रीम को हम अलग कर देंगे और बिस्किट्स को हमें अलग कर देना है। तो यहाँ पर देखिए हमने दोनों को अलग-अलग कर दिया है, इसलिए हमने दोनों अलग-अलग बाउल्स भी लिए थे। तो नेक्स्ट प्रोसेस में हमें क्या करना है, ये जो बिस्किट्स हैं इसको हमें डालना है मिक्सर जार में। तो ध्यान रखिए आपको इसे थोड़ा सा तोड़ करके डालना है, वरना अच्छे से ग्राइंड नहीं होता, बड़ी मेहनत लगती है, चार पांच राउंड इसमें चलाने पड़ते हैं, वरना बिस्किट अच्छे से चूरा नहीं हो पाता। और अगर अच्छे से नहीं होगा फिर बाद में आपको फिंगर से मसल मसल के उसे चूरा करना पड़ता है। तो इसे हम अच्छे से पाउडर कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये अच्छे से पाउडर हो गया है और आप देख सकते हैं कि अभी बिल्कुल भी शाइनी नहीं है। और आप सोचेंगे मोदक तो कितना ज़्यादा शाइनी था ना, आगे के प्रोसेस में आपको वो भी पता चलेगा कि ये मोदक कैसे शाइनी हो जाते हैं। तो देखिए थोड़े बहुत चंक्स रह गए थे तो मुझे उसे फिंगर से मसलना पड़ रहा था। तो मैंने इसको डाल दिया है एक दूसरे बर्तन में, निकाल लेना है आपको सारा का सारा पाउडर। तो अब इस बिस्किट के पाउडर में हमें डालना है दूध। तो चम्मच चम्मच करके डालिएगा, जैसे एक चम्मच दो चम्मच ऐसे करके आपको इसमें मिक्स करते जाना है और एक बढ़िया सा इसका स्मूथ सा डो तैयार कर लेना है। तो दूध की जगह आप चाहे तो पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। वैसे दूध ज़्यादा अच्छा लगे क्योंकि बच्चे भी ना दूध में ही डिप करके खाते हैं तो उनको कितना टेस्टी लगता है, मज़ा आता है ना। तो बस दूध ही डालिएगा, पानी की ज़रूरत ही नहीं है इसमें। देखिए एकदम बढ़िया सा हमारा डो तैयार हो गया और कितना शाइनी हो गया देखिए, क्योंकि इसके अंदर भी तो ऑयल होता है ना, वेजिटेबल ऑयल या बटर जो भी बिस्किट्स में डालता हो। तो देखिए इसकी वजह से ये एकदम शाइनी हो गया। अलग से आपको कोई भी घी तेल वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी ये बहुत ही शाइनी और एकदम ज़बरदस्त इसका डो तैयार हो गया है। इसको हम साइड में रख देते हैं।
तो हमने दूसरा वाला अपना ले लिया है, जो क्रीम वाला पोर्शन था वो ले लिया है और उसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट, यानी कोकोनट का पाउडर। दो चम्मच इसमें मैंने डाल दिया है। अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। इसकी जगह पर आप चाहे तो मूंगफली का पाउडर या तो फिर कोई ड्राई फ्रूट का पाउडर भी डाल सकते हैं। इससे इसकी क्वांटिटी जो है वो भी बढ़ जाएगी और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आ जाएगा। और चाहे तो ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा कट करके भी स्टफिंग के अंदर डाल सकते हैं। ये जो ये वाली स्टफिंग है इसके अंदर आप डाल सकते हैं। तो चलिए अब मोदक बना लेते हैं। उसके लिए मेरे पास देखिए ये वाला मोल्ड है, तो अलग-अलग टाइप के मोल्ड्स आते हैं। भैया आप हमेशा से अगर मोदक बनाते हैं तो आपके पास तो कोई ना कोई मोल्ड होगा ही होगा। बहुत ही इजी इस टाइम में ये मार्केट में मिल जाता है। तो स्टफिंग हम अच्छे से दबा दबा के भरना है ताकि शेप अच्छा आए और खाली खाली सा ना लगे कहीं से भी। तो थोड़ा दबा के आपको भरना है, अच्छे से फिंगर से दबाते जाइए इसको और ये स्टफिंग जो है डालते जाइए। तो अब बीच में जो हमने स्पेस बनाया है उसमें ये पिंक वाला अपना स्टफिंग इसके अंदर डाल देते हैं। तो कोकोनट डालने से थोड़ी सी इसकी क्वांटिटी बढ़ गई है। दूसरा कोई भी ड्राई फ्रूट आप इसमें पाउडर करके डाल सकते हैं। अच्छे से इसको दबा देंगे ताकि इसका शेप खूब अच्छे से आए। और अब हम इसको खोलेंगे। ये देखिए, वाओ, कितना खूबसूरत, कितना प्यारा मोदक बना है। और देख के कोई भी कहेगा कि हमने इसे सिर्फ 10 मिनट में तैयार किया है, वो भी बिना किसी कुकिंग के। बहुत ही प्यारा मोदक हमारा तैयार हुआ है। तो चलिए एक और मोदक मैं आपको तैयार करके, मतलब बना करके दिखा देती हूँ। अच्छे से इसको हमें प्रेस कर करके इसका शेप देना है खूब अच्छे से, बिल्कुल भी गैप नहीं दिखना चाहिए आपको साइड में। और ये फिलिंग हम इसके अंदर डाल देते हैं, अच्छे से पैक कर देते हैं। प्यारा सा हमारा ये देखिए मोदक रेडी हो गया है। तो दोस्तों ये मोदक की रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो इसे लाइक किए बगैर कहीं मत जाइएगा, ओके। तो यहाँ पर मेरे पास है ये गोल्डन वाला वर्क, तो ये मैं केक में यूज़ करती हूँ, मुझे लगा इस पे भी बहुत प्यारा लगेगा तो मैंने लगा दिया। आप इस पर कोई भी स्प्रिंकलर डाल सकते हैं या फिर ड्राई फ्रूट पिस्ता बहुत अच्छा लगेगा इसके साथ में, तो आप पिस्ते को भी कट करके लगा सकते हैं, काजू लगा सकते हैं छोटे-छोटे पीसेस में करके। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगने वाला है मोदक हमारा। कितना प्यारा लग रहा है, सिर्फ 10 मिनट में इंस्टेंट मोदक हमारा रेडी हो गया है। तो इस गणेश चतुर्थी आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइएगा कि ये मोदक की रेसिपी आपको कैसी लगी। अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी के बटन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलूंगी आपसे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.